आप देख रहे हैं JHARKHAND COACHING क्लासेस के यूट्यूब चैनल। और जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग इस वीडियो सीरीज में नागपुरी व्याकरण और साहित्य में जो भी टॉपिक JSSC के सिलेबस में दिया गया है उसको समझने का प्रयास कर रहे हैं, और वो भी सीक्वेंस वाइज। और इस तरह से हम लोगों ने सबसे पहला टॉपिक लिया है खंड ग नागपुरी गद्य साहित्य। इसमें सबसे पहला जो सब टॉपिक पढ़ना है हम लोगों को nagpuri lok katha पढ़ना है। इसमें दस लोक कथा पढ़ना है। ऑलरेडी हम लोग लोक कथा नौ जो है वो समाप्त कर चुके हैं। और इस तरह से उम्मीद करते हैं सारे वीडियो आप लोग देखे होंगे। अगर नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को भी जो भी आप नहीं देखे उसको बाद में देख सकते हैं। आज का हम लोगों का अंतिम लोक कथा है बिन्दुलिया रानी। हर एक लोक कथा के अंत में आपको समरी बताया जाता है ताकि एग्जाम के समय इसको आप रिवाइज कर सकें, और इस तरह का समरी आप खुद से भी बना सकते हैं और इसको बार बार रिविजन करके याद कर सकते हैं जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है, ताकि आप एग्जाम हॉल में जाएं तो तीन तीन पीरियड आपका एग्जाम होगा। इसमें आपका लैंग्वेज पेपर होगा, हिंदी इंग्लिश होगा, सेकंड फेज में आपका जीएस का पेपर होगा और थर्ड पेपर के अंतर्गत आपका लैंग्वेज पेपर होगा जो कि ऑप्शनल रहेगा, जैसे कि नागपुरी है, हिंदी है, जो भी आप सब्जेक्ट ले रहे होंगे, क्षेत्रीय भाषा है, वो रहेगा। तो इस तरह से आपका तीन तीन पीरियड में एग्जाम रहेगा, तो चीज़ों को रिकॉल करना बहुत मुश्किल होगा। इसीलिए आपको mind map के थ्रू जो समरी बताया जा रहा है इसी से इसी तरह का आप भी आप खुद से समरी बनाइए और उसको बार बार रिवीजन करने का प्रयास कीजिए ताकि जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो लंबे समय तक आपको याद रहें। तो चलिए देखते हैं आज का जो कथा है बिन्दुलिया रानी, उसमें क्या दिया गया है। तो बिन्दुलिया रानी बहुत छोटा कथा है, पिछला कथा थोड़ा सा लंबा हो गया था बनहरनी का बेटा, लेकिन उम्मीद करते हैं पूरा वीडियो आप लोग देखे होंगे। वहाँ बीच बीच में आपको समरी बताया गया था, यहाँ पे हम लोग पूरा वीडियो देख लेंगे, यानी पूरा कहानी देख लेंगे, उसके बाद बिन्दुलिया रानी का समरी देखेंगे। तो चलिए देखते हैं बिन्दुलिया रानी में क्या बताया गया है। फर्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। एक ठो राजा रहे, उनकर जनी हरक नाम रहे बिंदुलिया। राजा और रानी बिंदुलिया में अनैत प्रेम भाव रहे। उमन कर नगद से राइज पाइट चलात रहे। एक दिन उमन घरे एक ठो बुढ़िया आइग मांगे आलक। बिन्दुलिया रानी आइग देख में कोढ़ी में नखे आइग कई के बहाना कर दिलाई। बुढ़िया के आइग नहीं मिलक से खिसाए गेलक। उगो डाइन रहे से चलते खीस कर मारे राजा रानी के मरुआए उपाय सोचलक। उ बुढ़िया सांप मन के अपन बस में कर ले रहे, से चलते अपन सांप मन के बिन्दुलिया रानी कर घर भेजलक। सांप के बुढ़िया पहले है बेस नियर समझाए दे रहे कि जा तो बिन्दुलिया रानी के बारह पहर कर नींद दे रखबे और दूल्हा हारे काइट रखबे। तो इस तरह से फर्स्ट पैराग्राफ में बताया जा रहा है कि एक राजा था, राजा का पत्नी का नाम बिंदुलिया बताया गया है। तो ये एक सवाल आपको बन सकता है बिंदुलिया। दूसरा चीज था, उन दोनों के बीच बहुत ज्यादा प्रेम था और वो लोग बहुत अच्छे से अपना राजपाट चला रहे थे। एक दिन का घटना यहाँ पे बताया गया है, एक वृद्ध महिला बुढ़िया वहां पे आती है और उससे आग मांगती है।
लेकिन बिंदुलिया जो रानी रहती है वो आलस करती है, कोड़ी मतलब आलसीपन उसको होता है और इसीलिए वो बहाना कर देती है कि हमारा घर में आग है ही नहीं, और इस तरह से उस बुढ़िया को आग देने से मना कर देती है। और इससे वो जो बुढ़िया रहती है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा जाती है, खिसाई जाती है, यानी गुस्सा जाती है। और यहाँ पे कहानी में बताया गया है वो जो है वो डाइन रहती है एक तरह से, और इसीलिए वो जो है वो सांप को अपने बस में कर ले रही होती है। और इस तरह से वो सांप को जब अपने बस में कर लेती है तो सांप को बोलती है कि जाओ उस रानी के घर में और बिंदुलिया रानी को जो है वो बारह पहर का नींद दे रखना और दूल्हा हार को काट रखना। यानी कि यहाँ पे सांप को आदेश दिया गया कि बारह पहर का नींद देना है बिंदुलिया रानी को और दूल्हा को काटना है। तो आपको ये पूछ सकता है कि बारह पहर का नींद किसको देना था, रानी को या राजा को, और किसको काटना था। तो इस तरह से, और बुढ़िया जो है वो किसको अपने बस में करके भेजती है ये भी आपको पूछ सकता है। तो सांप को ये याद रखना है। सेकंड पैराग्राफ हम लोग देखते हैं। सांप तो सरसराय के बिंदुलिया रानी कर घर पहुंच गेलक और बुढ़िया कर बताल मुताबिक राजा के डैस राखलक और रानी के बारह पहर का नींद दे राखलक। राजा के अस्ते अस्ते बीस चढ़े लागलक से पहर राजा को कहे लागलक। तो इस तरह से सांप पहुंच जाता है और जैसे उसको बताया गया था कि राजा को डस देना है और उसको मार देना है और बिंदुलिया रानी को बारह पहर का नींद दे रखना है। तो जैसे अब उसको डसा जाएगा तो जो उसका विष होता है वो धीरे धीरे उसके शरीर में फैलना शुरू हो जाएगा। तो उसी क्रम में राजा जो होते हैं वो पहले क्या बोलते हैं उसको देखिए। अंगरी के लहरिया गे बिंदुलिया सुपली चढ़ले जाए चढ़ले चढ़ रे जाए, अंगना में जरी रे बूटी पीसियो पिलाओ रे घोरियो पिलाओ। तो इस तरह से यहाँ पे बोल रहे हैं कि अब जो अंगुली में काटा गया है वो सुपली में पैर का जो निचला हिस्सा है उसमें वो फैलता जा रहा है और जो आंगन में जड़ी बूटी है उसको पीस के पिलाओ और नहीं तो ये जहर जो है पूरा शरीर में फैल जाएगा, ऐसा वो अपने पत्नी को बोल रहा है। लेकिन उसकी पत्नी तो पूरे गहरी नींद में है, बारह पहर का उसको नींद दे दिया गया है, इसलिए वो सुन नहीं पा रही है। बिंदुलिया रानी के तो बारह पहर का नींद दई राख रहे राखे तले का के सुनी उ निर्भेद सुततय राजा गो लहर कर मारे कहे लागले। तो रानी आ, उसका आवाज़ को सुन नहीं पा रही है क्योंकि वो नींद गहरी नींद में है और इसलिए फिर से राजा दोहराते हैं, सुपली के लहरिया के बिंदुलिया ठेवना चढ़ल। तो ठेवना घुटना को हम लोग कहते हैं, तो ठेवना तक चल गया, यानी कि अब धीरे धीरे विष जो है वो शरीर में फैल रहा है। और फिर से वो कहते हैं जो भी आंगन में जड़ी बूटी है उसको पीस के पिलाओ ताकि ये जो विष है वो पूरा शरीर में ना फैले। लेकिन फिर वही बात है कि वो जो है गहरे नींद में थी इसलिए सुन नहीं पा रही थी। राजा एहे नियर कहते कहते ठेवना से जांग, जांग से डांडा, डांडा से पेट, पेट से छाती और छाती से घेंचा से माथा तक लई गेलें और वो आखिरी में कहलें अंगरी के लहरिया ले से बिंदुलिया मथवा चढ़े चढ़ल रे जाए, अंगना में जरी रे बूटी पीसियो पिलाओ रे बोरियो पिलाओ। तो इस तरह से यहाँ पे घोरियो यहाँ पे होगा, बोरियो नहीं होगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपको बताया गया है कि कैसे अंगुली में जो काटा हुआ था वो जो विष था वो धीरे धीरे अब माथा में चढ़ गया, यानी कि अब वो है ना मृत्यु के पूरा करीब आ गया है राजा और बोल रहा है कि अब तो है ना कम से कम जड़ी बूटी को पीस के पिला दो या किसी तरह से घोर के पिला दो, ऐसा बोल रहा है। लेकिन रानी अब भी नहीं सुनेंगे क्योंकि उसका नींद जो है वो बारह पहर का है, वो अभी खुलने वाला नहीं है। बिंदुलिया का नींद कुछ चढ़ल पर टूटलक, झटपट सब काम कर लें और राजा के उठाए गेले। राजा तो सांप कर बीच से माइत के मोर गेले रहे तले काके उठबे। मरल देख के मुरुख कांदे लागलक। कांते कांते रानी के फिर नींद आए गेलक और सपना देखले लागल कि बुढ़िया को सांप के भेज के कटवाए दे है। तो इस तरह से यहाँ पे बोलता है कि जब समय बीत जाता है वो मर जाते हैं, उसके बाद जब बारह पहर बीत जाएगा उसके बाद उसका नींद जो होता है वो खुलता है। और इस तरह से जब नींद खुलेगा तो सबसे पहले वो आराम से जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं है, जैसे वो अपना घर का काम वगैरह करेगी। और उसके बाद जब राजा नहीं उठने लगते हैं तो उसको उठाने के लिए जाते हैं, लेकिन राजा उठेंगे कैसे, वो तो उस विष के कारण उनका देहांत हो चुका है। और इस तरह से जब देखती है कि राजा मर चुके हैं तो उसी के पास बहुत ज़्यादा वो रोने लग जाती है। रोते रोते फिर से वो सो जाती है और सोने के बाद जब सपना में देखती है कि बुढ़िया ही एक थी जो कि उस सांप को भेजी थी, तब उसको पता चलता है कि पूरा घटनाक्रम क्या है कि हम आग नहीं दिए थे आलस्य के कारण और उसी से वो गुस्सा गई थी और गुस्सा के एक सांप को भेजी थी और हमको बारह पहर का नींद दे रखी और राजा को सांप से कटवा रखी और इस तरह से राजा का मृत्यु हो गया। अब उसको सारा घटना जब पता चल गया तो फिर बुढ़िया को वो बुलाने के लिए भेजेगी। तब अगला पैराग्राफ में यही दिया गया है। बिन्दुलिया रानी बेस नियर जान गेलै कि बिन्दुलिया कर बुढ़िया कर सब करनिया है तो बुढ़िया के बुलाए ले। बुढ़िया रानी ठिना आलक और कहे लागलक का तोहे मोके बोलाहिस। रानी कहे तो डाइन है किस और तोहे मोर दुल्हा के सांप से कुटवा है कटवा हिस। अगर तोहे अपन भला चाहित हास चाहित हिस हार तो मोर दूल्हा के जियाए दे, नहीं तो तोके मोए जीते गढ़ हरा भरवाए देबू। बुढ़िया बुंदलिया कर बात के सुन के डराए गेलक और कहलक मोके कोनो ना करू रानी, मोए राजा के ठीन ठीक करवाए देबू। तो इस तरह से यहाँ पे जब रानी को पता चल जाता है कि बुढ़िया उस तरह से घटना को अंजाम दी है तो उस बुढ़िया को बुलाया जाता है। बुढ़िया बोलती है क्या तो कहे, मतलब अनजान के जैसे वो बोलती है कि क्या आप ही हमको बुलाए हैं, का तुम्हें मुझे बुलाए ही, ऐसा करके वो बोलती है। रानी तो पूरा गुस्सा में रहती है तो वो पूरा डांट के वो बोलती है कि हमारा दूल्हा को तुम जल्दी से जिलाओ और नहीं तो तुम्हारा भला नहीं होगा, तुमको बहुत सजा देंगे या बहुत बड़ा सजा तुमको मिलेगा, ऐसा करके उसको डरवाते हैं। और यहाँ पे सजा के तौर पे बोलते हैं तुमको जीते जी गड़बड़ा करवा देंगे, यानी कि गड्ढा में है ना जिंदे तोपवा देंगे, ऐसा कि रानी बोलती है। अब देखिए वहाँ पे बुढ़िया जो होती है डरा जाती है और बोलती है ठीक है ना, ऐसा रहो ऐसा मत करूँ, हम राजा के फिर से ठीक कर देंगे। तो इस तरह से बुढ़िया जो है वो फिर से राजा को ठीक करने के लिए राजी हो जाती है। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में देखते हैं क्या बोला गया। बुढ़िया को मंत्र मार के सांप के बोलालक और कहलक असल कर मोर सांप है किस हार तो तो जा राजा हार राजा कर सौ बी के खींच दे और जड़ी बूटी के उठाए के ले आनबे। सांप गो बुढ़िया कर बताल मुताबिक राजा कर घरे चल गेलक और राजा कर सब बीस के खींच लेलक। राजा कर बीस उतरलक से ऊ जी उठलक और कहे लागलक आज तो मैं मुरुख सुइत गेलो बिंदुलिया गेलो। तो इस तरह से यहाँ पे बुढ़िया जो है उस तरह से ही जैसे कि रानी का आदेश मिला था कि फिर से सांप को भेजती है और सांप को भेज के बोलती है कि जाओ बीस को वापस तुम खींच लेना और जो जड़ी बूटी है उसको उठा के ले आना। और इस तरह से वो सांप जाता है, राजा का बीस को वापस ले आता है और इस तरह से राजा फिर से जी उठते हैं और उनको लगता है कि ऐसा कोई उनको कोई, क्या घटनाक्रम हुआ राजा को कुछ अता पता रहता नहीं है। और इसीलिए वो बोलते हैं कि आज तो हम मुरुख ही सो गए, यानी कि मुरुख मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा सो गए, तो इस तरह से यहाँ पे बोल रहे हैं राजा हम तो मुरुख सुइत गेली। और इस तरह से बिंदुलिया क्या बोलती है, देखिए बिन्दुलिया रानी कहले जैसने रौर सुइत रही तैसने रौर दुश्मन सुते। राजा कहले तो का कहथिस मोय कोनो नी बुझत हो। बिन्दुलिया रानी सब बात के बताए दिल। ई बात के जान के राजा के हो राजा के हो खीस चढ़ आलक और बुढ़िया के बुलवालय। तो इस तरह से राजा बोलते हैं कि हम जो है आज गहरा नींद में सो गए थे, तो रानी बोलती है कि ऐसा गहरा नींद कोई आपका दुश्मन को ऐसा मिले, यानी कि वो रानी तो पता था कि वो मृत्यु उनका देहांत हो चुका था, तो वो तो राजा को नहीं भले पता था, इसलिए हम बोल रहे थे कि वो लंबे गहरे नींद में चले गए हैं, लेकिन रानी को पता था कि इनका देहांत हो गया, इसीलिए बोलते हैं कि आप जैसे सोए थे आपका दुश्मन उस तरह से सोए, आप फिर से इस तरह से कभी ना सोए। तब राजा बोलते हैं ऐसा तुम क्यों बोल रही है। तब सारा रानी जो है घटना को बता देती है कि वो बुढ़िया जो थी आग मांगने के लिए आई थी, हम उसको नहीं दिए और इसीलिए वो जो है एक सांप को भेज के हमको बारह पहर का नींद दे रखी और आपको बीस काटने के लिए बोल रखी और वही बीस से आपका देहांत हो चुका। तो इस तरह से ये सारा चीज़ उसको बता देते हैं। तो गुस्सा चढ़ जाता है राजा को भी और फिर से वो बुढ़िया को बुलाते हैं। बुढ़िया थर थर कांपते राजा ठिन आलक। राजा कह कहलें देख आइज कर दिन से अगर तो केको डाइन विद्या लगाए के कोनो करले हा तो तो के खाल खिंचवाए देबू। बुढ़िया कबूल करलक कि आज के दिन से मोय केको कोनो नहीं करबो। तो इस तरह से राजा डरवाते हैं और बोलते हैं कि आज के दिन से ऐसा तुम किसी के साथ की तो तुम्हारा खाल खिंचवा देंगे, और इसलिए बुढ़िया डर के बोलती है कि आज के साथ ऐसा किसी के साथ हम नहीं करेंगे। लास्ट पैराग्राफ क्या बोलता है, बिन्दुलिया रानी और राजा अब बेस से कमाए खाए लागल। बुढ़िया के ऐसा डर भिनलक कि अपन जिंदगी भर के खो पांगे नासे कर काम नहीं करलक, उ बस्ती गो सलसथे हो गेलक, उ राजा कर राइज में सब सुख से जिए और खाए लागल। तो इस तरह से यहाँ पे अंतिम बोला कि बुंदेलिया रानी और उनके राजा जो थे वो अच्छे से कमाने खाने लग गए, है ना। बुढ़िया जो था उनमें डर आ गया और डर आ गया इसीलिए वो किसी को पांगे नासिक इस ये जो काम था वो बिल्कुल छोड़ देती है और वो जो गांव था या बस्ती जो था वो पूरा सलसत हो गया, यानी कि इस तरह का आपका किसी के साथ कोई गलत काम नहीं हो रहा था। और इस तरह से बोलते हैं उसका पूरा राज्य जो है वो सुख से जीने लग जाता है। और इस तरह से ये कहानी जो होता है या कथा जो होता है वो समाप्त होता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसमें आपको महत्वपूर्ण बिंदु क्या क्या है जिसको बार बार आपको रिविजन करना है, जिससे सवाल पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले बिन्दुलिया रानी, तो रानी का नाम तो याद ही रहेगा क्योंकि चैप्टर का नाम ही बिन्दुलिया रानी है, इसलिए उम्मीद करते हैं ये रानी का नाम आपको याद रहेगा। अब देखते हैं कि बिन्दुलिया रानी को बुढ़िया क्या मांगने आई थी, तो आग मांगने आई थी, लेकिन वो जो होती है आ, आलस्य के कारण नहीं दे आती है और इसीलिए रानी जो आग नहीं देती है तो बुढ़िया खिंचा जाती है और वो किसको भेजती है, तो सांप को भेजती है। आपको याद रखना है सांप को। अब सांप क्या करते हैं बुढ़िया के आदेश के अनुसार, तो बारह पहर का नींद देते हैं किसको, तो रानी को, और दूल्हा को क्या कर देते हैं, काट देते हैं, और काटने से क्या हो जाएगा, विष चढ़ेगा, विष से उनका देहांत हो जाता है, मोर गेलक। उसके बाद बिन्दुलिया रानी क्या होगा, जब नींद टूटेगा तो अपना काम करेंगे और काम करने के बाद वो क्या करेंगे, राजा को उठाने जाएंगे। राजा जब उठेंगे नहीं तो वो क्या होने लगती है, रोने लगती है, और रोते रोते फिर से वो क्या हो जाती है, सो जाती है। और सोने के बाद सपना में देखती है कि यहाँ पे ये सपना में देखी थी कि रानी जो बुढ़िया जो है वो सांप को भेजवाती है और इस तरह का घटना को अंजाम देती है। तब यहाँ पे रानी को रानी के द्वारा बुढ़िया को बुलाया जाता है, धमकाया जाता है। बुढ़िया का मंत्र मार के फिर से सांप बोलालक और सांप सौ बीस के खींच लेलक। तो इस तरह से जब धमकाती है तो बुढ़िया वापस उस सांप को बुलाता है, बुलाने के बाद वो विष को खींच लेता है और इस तरह से धीरे धीरे राजा जो है वापस जी उठते हैं। तो इस तरह से ये घटनाक्रम चला था। अंतिम में यहाँ पे बोलता है जब राजा को सारा चीज का घटना का पता चलता है तो बोलता है कि हम तो आज मुरुख सुत गली। तो इस तरह से नींद के उठते हैं, रानी बताती है कि ऐसा और दुश्मन सोती, तो रानी सब बात बता देते हैं। फिर राजा गुस्सा जाते हैं और इसलिए फिर से बुढ़िया को बुलाते हैं और बोलते हैं कि आज कर बाद से तो केको डाइन विद्या ना लगावे। बुढ़िया कबूल करती है और इस तरह से नांगे पांगे इस काम छोड़ देती है और इस तरह से वो उनका राज्य जो है वो खुशी खुशी रहता है। तो इस तरह से आज हम लोग ये लोक कथा का दसवां वीडियो जो है वो आपको उपलब्ध करवा दिए। उम्मीद करते हैं आप दसों वीडियो देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो आप एक एक करके पिछला वीडियो भी आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जो भी समरी आपको बताया जा रहा है इस तरह का समरी आप खुद से भी बना सकते हैं। आप देखिए एक मात्र एक पेज में ये समरी है और इसमें दो तीन कहानी को एडजस्ट किया गया है, तो आपका तीन से चार पेज में आपका पूरा लोक कथा समाप्त हो गया है। तो इसको आप बहुत क्विकली रिविजन कर सकते हैं और जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है हमको जो लगा उसको यहाँ पे हम इंक्लूड कर दिए। हो सकता है आपको कुछ और भी फैक्ट लगे तो आप उसको भी इंक्लूड कर सकते हैं। और इस तरह से आप बार बार चीज़ों के रिवीजन कीजिए और तथ्यों को याद करने का प्रयास कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।